भारत और Bangladesh के बीच जो टेस्ट सीरीज होने वाली है उसमें पहले टेस्ट के लिए Team India की अनाउंसमेंट हो गई है। जिन खिलाड़ियों का नाम Team India ने, बीसीसीआई ने अनाउंस किया है, उनकी एक लिस्ट आ चुकी है, आपको उनके बारे में बताते हैं। सबसे पहले कप्तान ऑब्वियसली रोहित शर्मा को नियुक्त किया गया है, साथ में यशस्वी जायसवाल, शुभमन गिल, विराट कोहली, केएल राहुल, सरफराज खान, ऋषभ पंत की वापसी होती हुई दिख रही है, ध्रुव जुरेल, आर अश्विन, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल, कुलदीप यादव, मोहम्मद सिराज, आकाशदीप, जसप्रीत बुमराह और Yash Dayal. ये वो खिलाड़ी है जिनको Bangladesh दौरे के लिए Team India में जगह मिली है। लेकिन अब बात करेंगे उन पॉइंटर्स की जो कि जानना आपके लिए जरूरी है। सबसे पहले तो 20 महीने के बाद ऋषभ पंत कर रहे हैं इस टीम में वापसी। जी हाँ, टेस्ट टीम में ऋषभ पंत 20 महीने के बाद वापसी कर रहे हैं। अभी दुलीप ट्रॉफी में इंडिया बी की तरफ से उन्होंने कप्तानी भी की, इंडिया बी को लीड भी वो अच्छे तरीके से कर रहे हैं। एक पारी के दौरान तो उन्होंने क्या शानदार तेज गति से अर्धशतक भी लगाया, यानी कि रेड बॉल में काफी शानदार तरीके से वापसी कर चुके हैं ऋषभ पंत। ऐसे में बहुत उम्मीद है कि उनको प्लेइंग 11 में भी जगह मिलेगी। सेकेंडरी विकेट कीपर के रूप में ध्रुव जुरेल को अभी भी मौका दिया गया है। Team India अभी भी भरोसा जताती हुई दिख रही है ध्रुव जुरेल के ऊपर। ऐसे में ये देखना बेहद जरूरी होगा कि क्या आगे Team India ध्रुव जुरेल के साथ कंटिन्यू करती है कि नहीं, क्योंकि जब उनको डेब्यू कराया गया था, डेब्यू सीरीज में काफी अच्छे दिखाई दिए थे ध्रुव जुरेल Team India की तरफ से। एक नया नाम जो कि हमें स्क्वाड में देखने को मिला वो है Yash Dayal. जी हाँ, लेफ्ट आर्म तेज गेंदबाज Yash Dayal. अगर आपको याद होगा ये वही Yash Dayal हैं जिनको रिंकू सिंह ने आखिरी ओवर में 5 छक्के मारे थे और जिसके बाद से इनका पूरा कॉन्फिडेंस डगमगा गया था। लेकिन पिछले आईपीएल के सीजन में उन्होंने शानदार गेंदबाजी की आरसीबी की तरफ से, one of the finest bowlers बनकर वो निकले और इसी का फल है, डोमेस्टिक क्रिकेट में उनके प्रदर्शन का ये फल है कि उनको Team India के टेस्ट स्क्वाड में अपनी जगह बनाने का एक मौका मिला है। इस स्क्वाड में हमें Team India के सभी कोर प्लेयर देखने को मिल सकते हैं। जी ये भी काफ़ी देखने वाली बात है क्योंकि जसप्रीत बुमराह, विराट कोहली और रोहित शर्मा ये तीनों ही Team India के एक टाइप से कोर स्ट्रेंथ हमको दिखाई देते हैं जो कि इस स्क्वाड में हमें दिखाई दे रहे हैं। लेकिन देखने वाली बात यह भी है कि स्क्वाड में मोहम्मद शमी को जगह नहीं मिली है। इसका मतलब अभी तक Mohammed Shami subject to fitness clearance हैं, यानी कि अभी तक वो फिट नहीं हुए हैं। ऐसे में बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी तक उनकी फिटनेस का क्लियर होना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मोहम्मद शमी जैसा खिलाड़ी बॉर्डर गावस्कर ट्रॉफी में बहुत ज़्यादा इंपैक्ट डाल सकता है। एक हिसाब से दोनों टीमों के बीच में एक डिफरेंस वो साबित हो सकते हैं। स्पिनर्स की बात करें तो आर अश्विन, रविंद्र जडेजा और अक्षर पटेल के कंधों पर रहेगी स्पिन डिपार्टमेंट की जिम्मेदारी और बखूबी निभाते हैं आर अश्विन, रविंद्र जडेजा, अक्षर पटेल। इनको पता है कि भारत के ग्राउंड में कैसी गेंदबाजी की जाती है। सबको पता है कि भारत में जब भी मैचेस होते हैं, खासकर टेस्ट मैचेस होते हैं, तो उसमें ज़्यादातर जो दारोमदार होता है वो स्पिनर्स के ही कंधों पर होता है। ऐसे में युवाओं के ऊपर मिडल ऑर्डर में ज़्यादा यहाँ पे तवज्जो दी गई है। बात करें तो सरफराज खान को एक बार फिर से टीम में जगह दी गई है, लेकिन सरफराज के भाई मुशीर खान, जिन्होंने दुलीप ट्रॉफी के पहले ही मैच में 181 रन बनाए, उनको इस स्क्वाड में जगह नहीं दी गई। कुछ एक्सपर्ट्स का कहना था कि मुशीर की तरफ Team India जा सकती है। 19 साल के मुशीर ने सबको अपनी बैटिंग से खूब प्रभावित किया हुआ है इस समय। उन्होंने रणजी ट्रॉफी में भी काफ़ी अच्छे रन्स बनाए थे। कुल मिलाकर के इस समय मुशीर खान अपने ड्रीम रन पे चल रहे हैं। बहुत जल्दी उनको Team India का कॉलअप आ सकता है जिस हिसाब का उनका प्रदर्शन चल रहा है। शुभमन गिल भी हमको इस टीम का हिस्सा बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। ओवरऑल अगर आप टीम को देखें तो ये वैसी टीम है जैसे आपको पिछले दौरों पर दिखाई दी होगी। आकाशदीप हमको तेज गेंदबाजी में दिखाई, आकाशदीप के ऊपर नई गेंद से गेंदबाजी करने का दारोमदार होगा। हो सकता है कि उनको जसप्रीत बुमराह के पार्टनर के तौर पर भी इस्तेमाल किया जा सके। वैसे इस पूरे स्क्वाड में से क्या-क्या पॉइंटर्स आपको लगते हैं जो हमने मिस किए, कौन-कौन से ऐसे खिलाड़ी हैं जो कि स्क्वाड में हो सकते थे, आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस को देखने के लिए देखते रहिए हिंदी खबर।